फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज की आज की कट ऑफ क्या है, यानी कि जिसकी जो काउंसलिंग होनी है तेरह तारीख को होनी है, तो उसके लिए क्या कट ऑफ जो है निकाली गई है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले हम बात करें अगर बीकॉम की, तो बीकॉम की जो कट ऑफ है वन फिफ्टी सेवन, यानी कि वन फिफ्टी सेवन, एक सौ सत्तावन प्लस जिनके भी मार्क हैं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, क्योंकि आल कैटेगरी बताया गया है एक सौ सत्तावन एंड एबव आल कैटेगरी, बाकी एसटी के सभी कैंडिडेट जो है काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद हम बात करें बीएससी कट ऑफ की, तो बीएससी की अभी जो है ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज में बीएससी मैथ की कट ऑफ आई है, बायो की नहीं आई है। बीएससी मैथ की जो कट ऑफ है वो है वन फिफ्टी टू एंड एबव, यानी कि एक सौ बावन या फिर उसके ऊपर अगर मार्क्स हैं, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, आल कैटेगरी की बात की गई है, तो आप जो है काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। बाकी आल एसटी कैटेगरी के जो है काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल होना है। काउंसलिंग आपको कैसे कराना है ये आपको जो है आईएसडीसी की वेबसाइट पर मिल जाएगा इसका इंस्ट्रक्शन कि आपको जो है काउंसलिंग में कैसे प्रतिभाग करना है। और यहाँ पे बताया गया है कि काउंसलिंग में आपको केवल कलर डॉक्यूमेंट ही अपलोड करने हैं, यानी कि स्कैन करके, यानी कि इसकी जो काउंसलिंग होगी वो भी ऑनलाइन होगी, तो इसलिए आप जो है घर बैठे इसके लिए भी जो है काउंसलिंग करवा सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर करें। Thank you.